शांति। आज 8 दिसंबर 2022 भारत में सदगुरुवार है। Today is 8 December 2022 and it's Thursday in Bharat. आज की मुरली का जादुई रहस्य स्वयं को प्रेरणा देने के लिए magical secrets of today's Murli for motivating the self. रोज की मुरली इतने गुह्य राजों से भरी हुई रहती है कि जो आत्मा श्रेष्ठ लक्ष्य के पुरुषार्थी होती है वो इस रोज की साकार मुरली से भी संपूर्ण अवस्था की तरफ अग्रगमन कर सकती है। इसमें कोई दो राय नहीं है कि अव्यक्त मुरलियां विशेष एक ही पॉइंट लेकर गहराई में लेके जाने वाली होती है और जो पीछे आने वाले बाबा के बच्चे हैं, जो मेजॉरिटी पढ़े लिखे आत्माएं हैं, इंटेलेक्चुअल्स हैं, उनको अव्यक्त मुरलियां ज़्यादा आकर्षित करती हैं क्योंकि एक ही पॉइंट को लेकर उसकी गहराई में चली जाती है। जैसे बाबा ने अभी जो वर्तमान समय अव्यक्त मुरलियां चल रही है वो अव्यक्त वर्ष के ऊपर है। बाबा तपस्या वर्ष से जब 90 में डिक्लेयर किया तब से हर एक वर्ष को एक थीम देते जा रहे थे, तपस्या वर्ष, अव्यक्त वर्ष, मुक्ति वर्ष वगैरह वगैरह, या सफलता का वर्ष। तो एक थीम को लेकर ही हम तब से अभी तक चल रहे हैं। जैसे इस वर्ष की थीम है दया और करुणा। दया और करुणा के द्वारा आध्यात्मिक सशक्तिकरण।
तो इस थीम के साथ बाबा के सभी सेंटर ऑल ओवर वर्ल्ड कार्यक्रम करते हैं। तो फोकस लेकर चलते हैं और इसके पीछे बहुत गहरा राज है। एक ही थॉट लेके, एक ही कंसेप्ट लेकर जब हम चलते हैं तो विश्व में वैसा वायुमंडल निर्माण हो जाता है, उसकी प्रधानता होती है और वो वायुमंडल आत्माओं को अपनी तरफ खींचता है। जैसे इस पृथ्वी पर दुख बढ़ते जा रहा है, जो कि बढ़ने वाला ही है, तो जब दुख बढ़ता है तो नेचुरल है लोग सुख की तलाश में जाएंगे। अभी जैसे जिसकी वृत्ति होगी वो उस तरफ जाएगा। जो इंद्रियों के गुलाम है, जिनको इंद्रियों के सुखों के अलावा कुछ नहीं पता, वो इंद्रियों के सुखों के अति में जाएंगे, टू मच अति में जाएंगे, जिसको बाबा ने कहा ड्रामा अति में जाएगा, क्योंकि उनको सुख चाहिए, उनका कोई दोष नहीं है, दुख बढ़ते जा रहा है। तो मनुष्य का ये नेचर है, इसको हम अंग्रेजी में कहते हैं pleasure and pain principle. Pleasure माना सुख, पेन माना दुख। तो दुख को अवॉइड करके सुख की तरफ जाना ये मनुष्य का नेचर है, ऐसे मनोविज्ञान कहता है। तो प्लेजर ढूंढेंगे तो कहाँ ढूंढेंगे? तो एक principle easiest way of pleasure है जिसको कहते हैं इंद्रियों का सुख। तो इंद्रियों के सुखों के अति में जाएंगे, जिसको बाबा ने कहा जानवरों से भी बदतर है इस समय मनुष्य। देखो कबीर ने भी कहा है, बहुत कड़ी बात कबीर ने कही अपने दोहे में कि जो कुत्ता होता है, कामी कुत्ता, ऐसा शब्द इस्तेमाल किया, कामी कुत्ता भी सीजन देख के विकार में जाता है वो। लेकिन इस समय का मनुष्य, उसको विकार के लिए कोई सीजन नहीं चाहिए, तो जानवरों से भी बदतर हो गए। परसों ही आपको ये बात सुनाई कि कैसे जानवर से मनुष्य और मनुष्य से देवता, ये हमारी यात्रा है। ऐसे इवोल्यूशन की थियरी कहती है कि हम जानवर से, माना वो मानते हैं कि हम बंदर हमारे पूर्वज थे, तो बंदर से हम मनुष्य बने हैं और हमारी चांसेस है कि हम ऐसा पुरुषार्थ करें कि हम देवता बन सकते हैं।
लेकिन कुछ लोग उल्टा भी जा रहे हैं, मनुष्य से बदतर हो रहे हैं, जानवर से भी बदतर हो रहे हैं, तो वो इंद्रिय सुखों की तरफ जा रहे हैं। जो चार बातें शास्त्रों में बताई, आहार, निद्रा, भय, मैथुन, उसके अति में जा रहे हैं क्योंकि सुख चाहते हैं। दूसरे हैं जिनकी अवस्था इनसे थोड़ी अच्छी है, तो वो समझते हैं यज्ञ, दान, तप, भक्ति, इनसे हमको सुख मिलेगा, तो उसके भी अति में जा रहे हैं। हालांकि वो भक्ति भी इस समय व्यभिचारी भक्ति है, दिखावे की भक्ति है। पहले भारत में मान्यता थी कि एक हाथ से दान करो तो दूसरे को पता नहीं होना चाहिए। अभी तो हर जगह पे बोर्ड लगे हुए रहते हैं और पॉलिटिशियंस या नेता लोगों ने तो हद कर दिया है। वो मनोविज्ञान के सूक्ष्म प्रिंसिपल पे काम करते हैं कि उनका फोटो हर जगह पे दिखाई देना चाहिए। कुछ भी नहीं बचता है, कोई सर्टिफिकेट नहीं बचता है, कोई कोना नहीं बचता है, इतने बैनर लगाते हैं और हमने ये काम किया, ये उनको बताना पड़ता है। जबकि पहले ऐसे बताना अपमान समझते थे, आजकल सोचते हैं कि नहीं बताए तो लोगों को पता कैसे चलेगा। तो मंदिरों में भी हमने देखा है, जो टाइल्स लगाते हैं, जो स्टेप्स बिठाते हैं मंदिरों में, हर स्टेप के ऊपर नाम रहता है कि इसने दिया, इसने दिया। मुझे तो आश्चर्य तब लगा, पंखे के ऊपर नाम लिखा हुआ है कि फलाने ने दिया करके, ये पत्थर इसने दिया, वो पत्थर उसने दिया। तो भक्ति में भी जो बाबा कहता था कि अव्यभिचारी या नवधा भक्ति थी, उससे परसेंटेज कम होके भक्ति में भी डाउनफॉल है, दिखावे की भक्ति है। तो भक्ति भी क्यों करते? क्योंकि सुख चाहिए। तो let's come to Baba children. बाबा के बच्चे क्या करते हैं? बाबा के बच्चे तो सबसे समझदार है, सबसे ज्ञानी है। उनके पास तो सृष्टि का संपूर्ण ज्ञान है, श्रेष्ठ कर्मों का ज्ञान है उनके पास। देखो, दुनिया में भी कर्मों की गति के ऊपर क्लासेस लेते हैं, बहुत लोगों ने बहुत अच्छी सारी बातें कही हुई है, पर उनके पास सृष्टि चक्र का यथार्थ ज्ञान न होने के कारण वो उतने लेवल तक नहीं पहुंचते हैं। हालांकि वो ये जानते हैं कि श्रेष्ठ कर्म करेंगे तो फल अच्छा मिलेगा, अच्छे कर्मों का फल अच्छा होता है, ये वो समझते हैं, इसलिए वो दान पुण्य करते हैं। लेकिन वही बात है, बाबा ने कहा गलत व्यक्ति को दान पुण्य किया तो आपके ऊपर बोझा चढ़ जाएगा, क्योंकि लोग आजकल भगवान के नाम पर बहुत सारे काम करते हैं। नाम भगवान का होता है, काम अपना होता है, कलयुग है, तो हम समझ सकते हैं इस बात को। तो बाबा के बच्चे सबसे श्रेष्ठ समझदार, बाबा ने एक मुरली में कहा था, बहुत सुंदर बात कही थी कि सबसे समझदार देखना हो तो यहाँ देखे, और सबसे बुद्धू देखना हो तो भी यहाँ देखे। कल भी बाबा ने मुरली में कहा था कि कई बच्चे समझते हैं कौन देख रहा है, अभी तो मौज कर लो। कितनी गलत बात है, बाबा के बच्चे होकर ऐसा सोच सकते हैं कौन देख रहा है। तो मुझे तो रहम आता है कि इसका मतलब इस आत्मा को ये पता नहीं कि वो क्या कर रही है। जब जीसस क्राइस्ट को सूली पर चढ़ाया तो उसके मुख से ऐसे बोला है कि God please forgive them because they do not know what they are doing. तो आज बाबा ने स्पष्ट मुरली में कहा है कि बच्चे बाप का बनकर कोई भी विकर्म नहीं करने हैं, क्योंकि एक का सौ गुना दंड भी है जब पदम गुना फायदा है तो। और बाबा लगातार कह रहा है कि दिखा दिखा के सजा दी जाएगी, साक्षात्कार होगी कि इस कर्म की ये सजा है। एक्चुअली ये निगेटिव अप्रोच है, लेकिन क्या करे, कुछ लोग सुधरते ही नहीं है, उन्हें दूसरी भाषा समझ में ही नहीं आती है। कई माताएँ मुझे कहती है कि जब तक मार न पड़े तब तक कोई परिवर्तन ही नहीं होता है, मारना ही पड़ता है। हमारे टीचर्स इस समय बहुत टेंशन है, क्योंकि मार नहीं सकते, डांट भी नहीं सकते, कायदा बदल गया है। जबकि उनको पता है जब तक मारेंगे नहीं सुधरेंगे नहीं। एक वो जनरेशन थी, महाराष्ट्र में कहावत थी, छड़ी लागे छम छम, माना जब तक छड़ी नहीं बैठती थी तब तक सुधरेंगे नहीं। और अभी कहते हैं डांटना भी नहीं है, उनको प्यार से ही समझाना है। और कई लोग समझते हैं कि मार के बगैर सुधरेंगे नहीं। तो बाबा को ये क्यों कहना पड़ रहा है बार बार मुरली में, ये प्रश्न है। बाबा कह रहा है लगातार कि बच्चे दिखा के सजा दी जाएगी। जैसे जज होता है कोर्ट में, वो फाइनल डिसीजन देता है, जजमेंट जिसको कहते हैं, कि तुम्हारे अगेंस्ट में ये ये एविडेंस है, तुमने ये ये किया और ये बात सिद्ध हो चुकी है, इसलिए तुम्हारे ये ये कर्मों की ये ये सजा है।
तो सबसे बड़ा जज धर्मराज है। लास्ट में वो जजमेंट देगा, जिसको बाइबल में कहा जजमेंट डे। जजमेंट डे होगा जब हमको फेस करना होगा, हमारे पाप और पुण्य की गठड़ी को लेकर हम खड़े होंगे। बाबा ने ये भी मुरली में कहा है, जिन बच्चों को धर्मराज का डर नहीं लगता है उनके लिए बाबा ने कहा कि उस समय ब्रह्मा बाबा साक्षी होकर देखेगा और आत्मा तड़पते हुए शरीर छोड़ेगी। जिस ब्रह्मा बाप से हम इतना प्यार करते हैं, जो हमारी माँ है, अलौकिक माता है, जिसके द्वारा हमने शिव बाबा से बुद्धि योग जोड़ा, जिसको हमने अपना पूरा समाचार सुनाया, वो हमारे सामने खड़ी होगी और वो देखेंगे कि, कि मेरा बच्चा तड़प रहा है और तड़पते तड़पते बहुत पीड़ा से शरीर छोड़ेंगे। मृत्यु का जो दर्द होगा वो बहुत भयानक होगा। शास्त्रों में तो ऐसे लिखा है कि मृत्यु माना शरीर छोड़ते समय स्पेशली वो आत्माएं, वो आत्माएं जिनके अंदर बहुत मोह है, अपने शरीर में, दूसरों के शरीर में बहुत मोह है, वो आत्माएं शरीर छोड़ते समय उन्हें इतना दर्द होगा। वो दर्द किस तरह से है तो हजार बिच्छू, हजार बिच्छू एक साथ डंक मार रहे हैं। आप सोचो एक बिच्छू डंक मारता है तो कितना दर्द होता है। आप सोचो हजार बिच्छू एक साथ डंक मार रहे हैं, इतना दर्द होगा और वो बहुत भयानक होगा। तो बाबा को भी ये कहना पड़ रहा है मुरली में, खास करके उन आत्माओं के लिए जो पवित्रता का नियम वायलेट करते हैं। तो हमको बहुत अटेंशन देना चाहिए। कोई भी विघ्न आए या आपदाएं आए, बाप से मुंह नहीं मोड़ना है। आज की पूरी मुरली एक शब्द के ऊपर आती है, वो है रूहानी प्यार। रूहानी प्यार। जो बात चली शुरुआत से कि दुख को दूर करने के लिए कुछ तो करेंगे, तो उसका इलाज है रूहानी प्यार, आत्मिक स्नेह, यही इलाज है। बहुत फेमस स्टोरी है भक्ति मार्ग की कि संत को पूछा कि कोई व्यक्ति ठीक नहीं हो रहा है तो क्या करे, उसका इलाज क्या है? तो संत ने कहा उसे प्यार दो, उसे प्यार दो, उसे प्यार दो।
तो शिष्य ने फिर से पूछा, अगर प्यार देने के बाद भी अगर ठीक नहीं होता है तो क्या करना चाहिए? तो संत का जवाब था, उस प्यार का डोज बढ़ा दो, इलाज प्यार ही रहेगा। सो ट्रू, कितना सत्य बात है। अंग्रेजी में बीमारी को इल कहते हैं, ill, I double L, ill माना बीमार। उसका फुल फॉर्म किसी ने कहा, इल माना आई लैक लव। जब मेरे अंदर प्यार की कमी हो जाती है तब मैं बीमार होता हूँ। प्यार एक हीलिंग फोर्स है। इसके ऊपर भी स्टडीज हुई है, लव के ऊपर स्टडीज हुई है। दो ग्रुप बनाए गए, एक ग्रुप को हिंसा का मूवी दिखाया गया और एक ग्रुप को एक संत का मूवी दिखाया गया जब वो दुखी आत्माओं की सेवा कर रहा है, जिसमें करुणा और ममता है। और दोनों ग्रुप्स का सलाइवरी एंटीबॉडीज, मुंह के अंदर उनकी प्रतिकार शक्ति आईजी एंटीबॉडीज टेस्ट की गई। तो देखा गया कि जिन्होंने हिंसा देखी, जर्मनी की हिंसा के वीडियोस थे, तो वो देखे तो उनकी प्रतिकार शक्ति कम हो गई, और जिन्होंने संत का मूवी देखा उनकी प्रतिकार शक्ति बढ़ गई। और ये संत का मूवी देखने के बाद में जिन्होंने लविंग काइंडनेस इसके ऊपर चिंतन किया तो उनकी लंबे समय तक बढ़ी रही। इसका मतलब हमारे पास अभी डेटा है कि जिनके अंदर ये रूहानी प्यार की फीलिंग रहती है उनकी प्रतिकार शक्ति अच्छी रहती है, इम्यूनिटी अच्छी रहती है। तब मेरे आंखों के सामने बहुत सारे चित्र आए जिन्होंने लेप्रसी के साथ काम किए। महाराष्ट्र में बाबा आमटे करके रहे, लेप्रसी के पेशेंट के साथ काम किए। आखिर में उनको खड़ा रहना भी मुश्किल होता था क्योंकि रीढ़ की हड्डी का प्रॉब्लम था, तो लेट के वो पेशेंट की सेवा करते थे। ऐसे ही मदर टेरेसा है, इनको कभी ये बीमारियां नहीं हुई। हमारे डॉक्टर अशोक मेहता विहासा के ट्रेनिंग में एक फोटो दिखाते हैं महात्मा गांधी जी का। वो परचुरे शास्त्री संस्कृत स्कॉलर जिनको लेप्रसी हुआ था, कुष्ठ रोग, उनको मिलने आए थे, तो उनको आने नहीं दिया क्योंकि डर था कि उस समय इलाज नहीं था लेप्रसी का, दवाई नहीं थी, वो डेप्सोन दवाई आई नहीं थी, आजकल तो बहुत अच्छी दवाई आए, तो उसको लिया नहीं आश्रम में सेवाग्राम के। गांधी जी को पता चला तो उनको लेके आए और गांधी जी उनके जख्मों के ऊपर मरहम करते थे, पट्टी लगाते थे। गांधी जी को लेप्रसी नहीं हुआ। तो ये जिनके अंदर से दिल से आता है रूहानी स्नेह, रूहानी प्यार या देने का भाव, अनकंडीशनल लव, ये सबसे बड़ी शक्ति है।
इसकी गहराई में जाए, क्योंकि आज की पूरी मुरली इसके ऊपर है। मेरे पास जितने भी रिलेशनशिप्स के इशू आते हैं, संडे की मुरली लेकर चलो, शुद्ध और अशुद्ध भावनाएँ। तो बाबा ने कहा माया का आने का गेट या अशुद्ध भावना ही है। तो मुझे कहते हैं कि हम इनके साथ ऐसे बिहेव इसलिए करते हैं क्योंकि ये है ही ऐसे, इन्होंने किया ही ऐसा है। आप सोचो, बाबा हमको कहाँ से कहाँ लेकर जा रहा है। मनुष्य से देवता बनना मासी का घर नहीं है। ब्रह्मा बाप की जीवन कहानी अपने आँखों के सामने रखो। सभी संतों की कहानी अगर आप, आप अपने आँखों के सामने रखेंगे तो पता चलेगा सभी ने सहन किया है और उनका कोई दोष नहीं था। This is a divine quality. मुझे कुछ लोग कहते हैं मैंने गलत किया नहीं तो मैं क्यों सहन करूं? मैं कहता हूं इसलिए करो क्योंकि मेरे पिता को अच्छा लगता है, शिव बाबा को अच्छा लगता है, इसलिए करो, किसी और के लिए नहीं करो, क्योंकि तभी हम शिव बाबा के बच्चे कहलाए जाएँगे। आज की मुरली में बाबा ने स्पष्ट कहा है, कोई इंसल्ट करे, घृणा करे, क्या भी करे और कुछ भी कहे, हमारी भावना शुद्ध हो, सर्व के प्रति कल्याण की हो। अगर ऐसे हम करते हैं तभी हम बाप समान बन पाएँगे। सो इट्स अ चॉइस. अगर कोई बाबा का बच्चा बनकर कहता है कि नहीं, इस आत्मा ने मुझे दुख दिया है, इस आत्मा ने मुझे बहुत परेशान किया है, मैं इन दुखों को भूल नहीं सकती हूँ, मैं इसको कभी माफ नहीं कर सकती हूँ, तो ऑटोमेटिकली इनडायरेक्टली वो आत्मा यही कह रही है कि मैं बाप समान नहीं बनना चाहती। ऑटोमेटिकली यू आर आउट. अंग्रेजी में कहते हैं the moment you hate someone you are already defeated. जिस क्षण फॉरगेट अबाउट द हेट, तिरस्कार, कोई भी नकारात्मक भावना अगर हमारे अंदर आती है, हम उस समय हार चुके रहते हैं। वी आर अ लूजर। हमको और कोई सजा की जरूरत नहीं है, नकारात्मक भावना ही सजा है। Please go into the depth, इसकी गहराई में जाए। कई लोग कहते हैं मैंने कुछ कहा नहीं, लेकिन उसको देख के मेरे अंदर ऐसी भावना जागृत हुई। You are failed at that moment, I am sorry. वो भावना आई मतलब वो हमारे अंदर है, तभी तो बाहर आए।
वायरल मैसेज हुआ था एक कि आपके घर में मेहमान आए, आपके घर से आप चाय लेके जा रहे हैं, चाय गिरी तो क्यों गिरी? तो सवाल पूछा क्यों गिरी, तो कहते हैं कि ध्यान नहीं था, पैर अटक गया, इच्छा नहीं थी वगैरह सभी कारण देते हैं कि चाय क्यों गिरी। लेकिन उसका सही जवाब है चाय इसलिए गिरी क्योंकि उस कप के अंदर चाय थी, इसलिए चाय गिरी। दूध होता तो दूध गिरता, कॉफी होती तो कॉफी गिरती। जो कप के अंदर है वही बाहर आएगा। तो जब भी आज जो मुरली में बाबा ने कहा कोई भी विघ्न आपदाएं आती है तो हमारे मन के कप के अंदर क्या है वही बाहर आएगा। अगर अशुद्ध भावनाएं हैं तो अशुद्ध भावनाएं आएगी, अगर शुद्ध भावनाएं हैं तो शुद्ध भावनाएं आएगी। अगर अंडरलाइन करेंगे इस वाक्य को, अगर मेरे जीवन में बाबा का बच्चा बनकर कोई विघ्न आता है, फिर वो विघ्न अंदर से आए या बाहर से आए, कोई भी पेपर आता है और मेरे अंदर से अशुद्ध भावनाएं जागृत होती है, फिर वो घृणा की हो, क्रोध की हो, काम की हो, लोभ की हो, कोई भी विकार की भावना, निगेटिव फीलिंग्स आती है, तो समझने का है अभी तक अंदर बहुत मैल पड़ी हुई है। ऑन the contrary, इसके अपोजिट में अगर कोई विघ्न मेरे जीवन में आता है किसी भी व्यक्ति के द्वारा या परिस्थिति के द्वारा, तो मेरे अंदर से शुद्ध, निस्वार्थ, रहम, स्नेह, सहयोग की भावना आती है, तो समझने का मेरे अंदर श्रेष्ठ परिवर्तन हुआ है। तो चेक करेंगे, कभी भी ये शब्द नहीं इस्तेमाल करेंगे कि इसने किया ही ऐसा, तुम करते हो ऐसा, इसलिए मुझे गुस्सा आता है। रॉन्ग। मेरे अंदर गुस्सा है वो केवल बाहर आ जाता है। तो अपने आप को परिवर्तन करना, अपने को शुद्ध और श्रेष्ठ बनाना, यही पुरुषार्थ है। बाबा ने एक मुरली में यहाँ तक कहा था, मुझे याद है, डायमंड जुबली की मुरली है, बाबा ने कहा था सामने काला कोयला भी आए, काला कोयला भी आए तो उसको भी फरिश्ते के रूप में देखना है। रावण भी आए, उसके अंदर भी विशेषता देखनी है, और यही पुरुषार्थ है। कल एक बहुत बड़ा उत्सव होके गया, भारतवर्ष में मनाते हैं दत्त जयंती। तो दत्तात्रेय को अवतार कहते हैं, उसके चौदह अवतार होके गए, कोई सोलह कहता है, कोई आठ कहता है। तो महाराष्ट्र में इस समय हम अभी कोंकण में रत्नागिरी डिस्ट्रिक्ट में राजापुर में है, राजापुर, यहाँ पे दत्त जयंती का महोत्सव है। तो हम यही बात सुना रहे हैं। बाबा ने भी इस आत्मा को मुरली में याद किया है कि दत्त ने या दत्तात्रेय ने चौबीस गुरु किए थे, चौबीस गुरु। अब ये गुरु बहुत सारे लोग थे जिनके द्वारा उन्होंने विशेषता सीखी, हर एक के अंदर विशेषता सीखी और उसको गुरु बना लिया। तो हमको भी संगम युग पर बाप समान विशेष बनना है, तो हर एक व्यक्ति और परिस्थिति में विशेषता देखना चालू करें। इनफैक्ट बाबा ने एक मुरली में यहाँ तक कहा कि संगम युग का दूसरा नाम ही है विशेषताओं का युग। तो जो विशेष आत्मा होगी, विशेष आत्मा का लक्षण ही है कि उसको हर बात और व्यक्ति में विशेषता दिखाई देगी। भक्ति मार्ग में भी कहावत है, बहुत सुंदर कहावत है कि जितना भी समय आपके जीवन में शेष बचा है उसे विशेष बनाइए, क्योंकि बाद में केवल अवशेष ही रह जाने हैं। तो शेष समय जो बचा है उसे विशेष बनाइए, नहीं तो बाद में केवल अवशेष ही बच जाने हैं। कितना सुंदर है, शेष, विशेष और अवशेष। तो जो स्पिरिचुअल आत्मा होंगी, जिसको स्पिरिचुअल सीकर कहते हैं, जिसका लक्ष्य बहुत श्रेष्ठ है, वो हमेशा ये ध्यान में रखेगा कि मैं हर क्षण को विशेष बनाऊं, हर क्षण, हर सेकंड, हर संकल्प मेरा विशेष हो। और यही बाबा ने आज मुरली में प्रश्न पूछा है कि महावीर बच्चों का स्थिति और पुरुषार्थ क्या होगा। महावीर बच्चे माना शक्तिशाली, उनका विशेष लक्ष्य होगा कि मेरी आत्मा को मैं पवित्र कैसे बनाऊं। वो किसी को भी दोष नहीं देंगे, न परिस्थिति को न व्यक्ति को, कोई परवाह नहीं होगी उनकी। उनको स्पष्ट रहेगा कि मुझे अभी नई दुनिया में ट्रांसफर होना है, कम वॉट में चाहे कुछ भी हो जाए, वो डरेंगे नहीं किसी भी बात से, निर्भय होंगे। महावीर माना निर्भय, और निर्भय वही रह सकता है जिसके अंदर सत्यता की शक्ति है, और विशेष उनके अंदर रूहानी प्यार की आग रहेगी। <coughs> बाबा ने आज शब्द इस्तेमाल किया, आग होगी। वैसे रूहानी प्यार के साथ आग शब्द बाबा ने इस्तेमाल नहीं किया है, रूहानी प्यार कहा, लेकिन आज आग कहा। आग इसलिए कहा क्योंकि बाबा ने कॉन्ट्रास्ट बताया, जैसे काम और क्रोध की अग्नि होती है, वैसे ही रूहानी प्यार की भी अग्नि होती है।
तो चेक करना चाहिए कि क्या मेरे अंदर ये रूहानी प्यार की अग्नि है, जिसको भगवत गीता भी ज्ञानाग्नि कहते हैं, बाबा योगाग्नि कहते हैं या ज्वालामुख योग कहते हैं, ये अग्नि है। जितनी यह अग्नि परमात्मा के प्रति होगी, जिसको बाबा ने कहा माशुक परमात्मा को जिन्होंने बनाया है, दिल से याद करते हैं, दिल की प्रीत जो परमात्मा के ऊपर फिदा है। आज का पूरा गीत इस प्यार के ऊपर ही है, रूहानी प्यार। न वो हमसे जुदा होगे, न उल्फत दिल से निकलेगी। उल्फत प्यार को कहते हैं कि असंभव है कि मैं परमात्मा से अलग हो जाऊं, नहीं हो सकता है। आप कितनी भी कोशिश करो, शरीर के टुकड़े भी कर दो, ऐसे भक्ति मार्ग में कहानियां हैं, हर टुकड़े से परमात्मा की आवाज आएगी। ऐसे कहानियां बताते हैं कि ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय जाप करते करते वो जाप इस लेवल तक पहुंच गया कि शरीर के हर अंग से, हड्डियों से वो आवाज आने लगा। इतना प्यार होना चाहिए। अभी हमको मंत्र की तरह ये कहना नहीं है, भाव को समझना चाहिए कि जब मैं आत्मा रूहानी प्यार में, शिव बाबा के प्यार में, उस माशुक परमात्मा के प्यार में इस तरह से खो जाऊं कि मेरे रोम रोम से परमात्मा के प्रकंपन मुझे भी अनुभव हो और औरों को अनुभव हो, ऐसे पुरुषार्थ करते करते बाबा के बच्चे माला का मणका बन जाएंगे। तो चेक करना चाहिए, क्या मैं ऐसा परमात्मा का बच्चा हूं, आशिक हूं? आशिक, आपको पता नहीं आशिक क्या क्या करते हैं। हमारे पास केसेस आते हैं, घर बार छोड़ के चले जाते हैं, हमने घर छोड़ा है। वो सोचते हैं कि बस हमको कोई परवाह नहीं, माँ बाप की परवाह नहीं, दुनिया की परवाह नहीं, हमको तो ऐसे नहीं करना है, हम मर्यादा पुरुषोत्तम है। लेकिन बाबा जो कह रहा है उसके भाव को समझना है कि सच्चा सच्चा रूहानी माशुक, अनकंडीशनल लव देने वाला केवल एक परमात्मा है। और उस परमात्मा के प्यार से अपने आप को इतना भरपूर कर दो कि किसी भी जन्म हमको किसी से प्यार मांगना नहीं पड़े। इस एक जन्म का परमात्म प्यार अनेक जन्म हमको संपन्न बना देगा। अच्छा, ओम शांति।